टेशिस ने वाटेंडर करने कि डिट को अनौस का दिया, commitment ratio निकल के 17 परसंट है, for retail category के झाल, buyback tender के लिए जो तारीक रखे गया है ios 11 low 7 December रखे गया और small category के जो shareholders हैं जिनके past 2 lakh से कमी holdings है classification उनके लिए जो entitlement ratio है 6 is to 1 यादिक जान 6 share पर एक share का buyback किया जाएगा और जो बड़े share holders हैं guys 209 share के पीछे 2 share का buyback किया जाएगा अगर buyback की record की तारिक से पहले आपके पास team account में shares थे guys तो आप buyback के लिए eligible हो रहे हैंगे आपके पास चाहिए 2 share हो चाहिए 3 share हो लेकिन आप buyback जरूर करना यहाँ पर guys मेरे पास 4 share की holdings हैं लेकिन मैं eligible नहीं हो एक भी share के लिए tender करने के लिए लेकिन मैं फिर भी tender करूँगा अगर buyback की एक से पहले आपके team account में guys 6 share से अबब के share हैं तो guys आप eligible रहेंगे यहाँ पर मेरे पास 7 share है और मैं एक share के buyback के लिए eligible हूँ जिसमें buyback tender करने के लिए उतारिक रखी गई है guys 1 December से लेकि 7 December के बीच में आप tender कर सकते हैं और guys 7 December को जो रहेगा 5 PM तक आप tender कर सकते हैं आपकी क्या रहा है buyback में apply करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए guys comment करके जरूर बताना thanks for watching